C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ।
सबक नंबर दस, ईंट का Jawaab Pathar. ये एक राजस्थानी लोक कहानी है। सफ़ा नंबर तिरपन। Jodhpur से दस मील के फासले पर एक गांव में एक किसान रहता था। ये किसान बहुत Gareeb था, लेकिन था बहुत Akalmand. सुबह से शाम तक Mehnat करता, फिर भी उसका पेट न भरता था। उसकी बीवी उस हालत से बहुत परेशान थी। वो ये सोचती कि उनकी भी क्या ज़िंदगी है कि सारी उम्र यूं ही परेशानी में गुजर रही है। एक दिन उसने किसान से कहा, देखो जी, हमें इस गांव में रहते हुए इतने दिन हो गए और हमने किसी की Dawat तक नहीं की। आखिर ऐसा भी क्या? अब की फसल पर मैं सब गांव वालों को खाना खिलाऊंगी। यहाँ पर एक तस्वीर बनी हुई है, उसमें किसान और उसकी बीवी दोनों आपस में बात कर रहे हैं। किसान क्या कहता, खामोश हो गया। फसल का वक्त आया तो उनके पास अनाज इतना न था कि Dawat हो सकती। जब बीवी ने बहुत जिद की तो वो अपना Bail बेचने को तैयार हो गया। सफ़ा नंबर चौवन। जब वो अपना Bail लेकर चला तो बीवी ने कहा, देखो इस Bail के कम से कम सौ रुपये मांगना और अगर कोई तैयार ना हो तो अस्सी कहना और फिर सत्तर कहना, मगर देखो किसी तरह साठ से कम पर ना पहुंचना। किसान Bail को लेकर रवाना हो गया। चलते चलते रास्ते में एक भेड़े चराने वाला मिला। वो अपनी भेड़े चरा रहा था। किसान को देखकर उसने पूछा, भैया कहाँ जा रहे हो? किसान ने जवाब दिया, मैं Bail बेचने जा रहा हूँ। Gadariya बोला, अरे Bail की तो मुझे भी ज़रूरत है, कितने रुपए लोगे? किसान ने जवाब दिया, भाई हमारी घरवाली ने इस Bail के सौ रुपये बताए हैं, इसलिए हम सौ रुपये में बेचेंगे। <laughs> देखो ये तो बहुत हैं, हम ऐसा करते हैं कि किसी और आदमी से Bail के दाम पूछते हैं, जो दाम वो बताए वही Bail के दाम होंगे।
इसमें तस्वीर बनी हुई है और तस्वीर में Gadariya और किसान आपस में बातचीत कर रहे हैं। किसान इस बात पर तैयार हो गया। वो दोनों आगे बढ़े तो सामने टीले पर एक बूढ़ा बैठा हुआ था। दोनों उस बैल को लेकर उस बूढ़े के पास पहुँचे और कहा, बाबा, इस बैल की क्या कीमत होगी? बूढ़ा सोचता रहा, हूँ, कुछ उंगलियों पर हिसाब लगाता रहा, फिर बोला, चौदह रुपए। किसान ये सुनकर हैरान रह गया, मगर बात का पक्का था। ये कह चुका था कि जो कीमत ये बताएँगे मंजूर है। उसने चौदह रुपए लेकर बैल उसे दे दिया। घर लौटा तो बीवी नाराज हुई और उसने कहा, ज़रूर कोई Thag था, तुम्हें उससे इस हरकत का बदला ज़रूर लेना चाहिए। दूसरे दिन किसान ने औरत का भेस बदला, गहने पहने और इसी तरफ रवाना हुआ। सफ़ा नंबर पचपन। औरत को ऐसे आता देखकर गडरिये ने कहा, कहाँ जा रही हो? किसान ने बारीक आवाज़ बनाकर जवाब दिया, घर छोड़कर आई हूँ, अब जो दाल रोटी देगा उसी के साथ रहूँगी। Gadariya खुश हो गया और कहने लगा, चलो मेरे घर चलो, वहाँ तुम्हें कोई दुख न दूँगा और तुम्हारा हर तरह से ख्याल रखूँगा। दोनों घर पहुँचे। किसान ने देखा वो बूढ़ा जिसने उसके बैल की कीमत लगाई थी घर में बैठा हुआ है। वो फौरन सब कुछ समझ गया। Gadariya बोला, बाबा आज तो ये औरत लेकर आया हूँ, अब मैं इसे घर में रखूँगा। बूढ़ा बोला, अरे तुम तो नौजवान हो, तुम फिर शादी कर लेना, ये औरत मेरी खिदमत करेगी। ये सुनकर Gadariya उस औरत को छोड़कर फिर अपने काम पर चला गया। बूढ़े ने उस औरत को सारे घर की सैर कराई और तमाम कमरे दिखाए। उसने कहा, इन कमरों में रुपया गड़ा है, ये सब तेरा है। जब किसान ने देखा कि जवान बहुत दूर चला गया है तो उसने डंडा लेकर बूढ़े को खूब पीटना शुरू कर दिया। वो पीटता जाता और कहता जाता, मेरा नाम Int का Jawaab पत्थर, मेरा नाम Int का Jawaab पत्थर। बूढ़ा पिटते पिटते बेहोश हो गया। किसान ने उसके घर से रुपया निकाला और चल दिया। Kissan ki Biwi इतना बहुत सारा रुपया देखकर बहुत खुश हुई। किसान ने कहा, अभी बदला पूरा नहीं हुआ, अब देखना मैं इसका क्या हशर करता हूँ।
दूसरे दिन वो Ved का रूप बदलकर उस Thag के घर के पास पहुँचा और आवाज़ लगाई, दवा लो दवा लो। Thag तो वहाँ पड़ा ही हुआ था, उसके सारे बदन पर चोट आई थी। उसने उसे अंदर बुलाया। सफ़ा नंबर छप्पन। अंदर गया तो उसने देखा कि वहाँ दोनों मौजूद हैं। उसने जवान से कहा कि थोड़ा सा भेड़ का दूध ले आओ, दवा बनाता हूँ। जवान तो बाहर गया और किसान ने फिर उस बूढ़े को पीटना शुरू किया और पीटता जाता और कहता जाता, मेरा नाम Int ka Jawaab Pathar. बूढ़ा मार खाते खाते गिर पड़ा तो किसान ने दूसरे कमरे का रुपया भी निकाल लिया और चल पड़ा। अब उसके पास दो कमरों का रुपया था जो आ चुका था। अब दो कमरों का बाकी था। तीसरी मर्तबा उसने Jyotshi का रूप बदला और चल दिया। रास्ते में वही Gadariya मिला। गडरिये ने कहा, महाराज, दो दिन से कोई शख्स Int ka Jawaab Pathar आता है और हमें मार पीट कर भाग जाता है, उसका पता बताइए। Jyotshi ने हिसाब लगाया और कहा, तुम मंदिर में जाओ और वहाँ एक घंटे तक एक टांग पर खड़े होकर प्रार्थना करो, वो शख्स खुद तुम्हारे कब्ज़े में आ जाएगा। यहाँ तस्वीर बनी हुई है, उसमें जो किसान है एक घुड़सवार से बात कर रहा है। Gadariya मंदिर में पहुँचा। थोड़ी देर बाद किसान फिर घर में दाखिल हुआ और उसने उसी तरह बूढ़े की खूब पिटाई की। जब बूढ़ा बेहोश हो गया तो तीसरे कमरे का रुपया भी निकाला और चलता बना। अब बस एक कमरा बाकी था। अब किसान सोचने लगा, अब क्या तरकीब हो। वो एक दिन अपने गांव के बाहर निकला तो वहाँ क्या देखता है कि एक आदमी घोड़े पर सवार जा रहा है। उसने पूछा, सवार भाई, सवार भाई, तुम किधर जाते हो? सफ़ा नंबर सत्तावन। हमारे Thakur साहब का Oont गुम हो गया है, मैं उसको ढूँढने जाता हूँ। उस सवार ने कहा। किसान के जहन में फौरन एक तरकीब फिर समझ में आ गई। उसने कहा, मैं तुम्हें बताता हूँ, मेरे साथ चलो। उसे किसान उसी Thag के घर की तरफ ले गया और उससे कहा, यही वो घर है, इसी घर वाले ने Oont पकड़ा है। तुम उसके यहाँ जाना और कहना, Int ka Jawaab Pathar आ गया है, अब संभलो।
सवार ने ऐसा ही किया। जब गडरिये ने ये नाम सुना तो डंडा लेकर पीछे दौड़ा और उसे दौड़ते देखकर सवार घोड़े पर बैठकर भाग गया। आगे आगे सवार और पीछे पीछे Gadariya. जब Gadariya बहुत दूर निकल गया तो किसान घर में दाखिल हुआ और फिर बूढ़े को पीटने के लिए आगे बढ़ा और कहने लगा, अब आया ईंट का Jawaab पत्थर। ये सुनकर बूढ़ा फिर बेहोश हो गया और किसान चौथे कमरे का रुपया भी ले गया। इस तरह उसने अपना बदला ले लिया। कुछ दिनों के बाद उसने गाँव वालों की बड़ी जोरदार Dawat की और हँसी खुशी रहने लगा। सवालात। एक, किसान अपना बैल बेचने के लिए क्यों तैयार हो गया? दो, बैल की कीमत के बारे में Kissan ki Biwi ने क्या हिदायत की? तीन, गडरिये ने बैल खरीदने के लिए क्या चालाकी की? चार, गडरिये से बदला लेने के लिए किसान ने पहली बार क्या किया? पाँच, किसान ने दूसरी और तीसरी मर्तबा गडरिये से किस तरह बदला लिया? छः, चौथे कमरे का माल हासिल करने के लिए किसान ने क्या किया? सात, ये कहानी आपको कैसी लगी अपने अल्फाज में लिखिए।
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर अफशान सिद्दीकी, तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.